तो ये एक स्टैंडर्ड एसओपी है। इसमें क्या है, हम ये याद रखेंगे FAT B S B B P D E I S T P R L A T D B D F P R S P P S spam O T B C W M M T F T F S O O L D T F S R C S C C C T fifty five rules. ठीक है, तो अपने पास ये है। अब समझते हैं कि इसमें है क्या। तो ये एस ओ पी इस चीज़ के लिए कि let's assume आपको कोई भी काम दिया जाएगा तो सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले फैट, फॉर्मूले, green region, affirmation, spiral book, to do list. ये तो मैंने जनरल लिखा है, चीज़ हमारी यहाँ से शुरू होगी। B S, B stands for boss ने आपको कोई भी काम कहा तो आपको कहना है जी सर ओके, ठीक है, उस समय ओके बोल दो। Then अगली चीज़ क्या है, S, say I will make a strategy and then come to you to discuss it further and get it approved, that is methodology. Like मतलब बॉस ने आपको कोई काम दिया तो आप यस सर कह के चले जाओ, फिर उसके बाद उसके बारे में खूब खोजबीन करो, स्ट्रैटेजी बनाओ कि इसको कैसे करोगे और एक मेथडोलॉजी बना लो। अब ये मेथडोलॉजी कैसे बनती है, ये मेथडोलॉजी बनती है Broad Pic से। Broad Pic यानी वही डेट वाले question, definition, additional information, types, evolution, तो वो सारी चीज़ें करोगे तो एक मेथडोलॉजी बन जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि क्या रिसोर्स चाहिए, फाइव एम्स कौन कौन से हैं, क्या machine, material, money, market method क्या होगा, five W's, what, when, where, who, how, why. तो ये कर लो नेक्स्ट, तो यहाँ से एक मेथडोलॉजी बन जाएगी। तो बॉस ने वर्क दिया, कहो yes, then say I will make a methodology. Methodology कैसे, फाइव डब्ल्यूज़ और फाइव एम्स का आंसर करके, what, when, where, who, how, why, man, material, machine, money, market method, इन दस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा तो एक मेथडोलॉजी डेवलप हो जाएगी जिसे कि फिर बॉस से अप्रूव करा लो। अब क्या है, बॉस ने काम दिया, आपने मेथडोलॉजी बना ली। अब ऑफिस का वर्क क्या है, सबसे पहले एक Broad Pic बना लो B B P D I S I D का यूज़ करके, फिर रिसोर्सेज को गैदर कर लो T P R L E T D B का यूज़ करके। अब रिसोर्स को स्टडी करनी है और फिर लोगों से बात करनी है। तो रिसोर्स को स्टडी में क्या है, दो ही रिसोर्स हो सकती है, या तो कोई बुक, मैनुअल, रिपोर्ट या फिर कोई लेटर। तो बुक, मैनुअल, रिपोर्ट के लिए O T B C W M M का यूज़ कर लो, और लेटर कोई आता है तो उसके लिए T F, T F S O, O O L D, T F S R C S C C C का यूज़ कर लो। ये जो रिसोर्स की स्टडी हुई इसके बेसिस पे एक नॉलेज डेवलप हो गई आपकी। अब फिर लोगों से आप बात करो, तो एक बंदे से बात करनी है तो D F P R S, और मीटिंग होल्ड करनी है तो उसके लिए पी पी एस स्पैम। तो ये एक स्ट्रैटेजी हमने बनाई, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास एक टी फिफ्टी फाइव रूल है, ठीक है, कि जब किसी काम करने का मन नहीं हो रहा है तो आप ऐसा रख लो कि मैं पाँच मिनट वो काम में दिमाग लगाऊंगा और पाँच मिनट इंस्टा चलाऊंगा, तो ऐसे अपने माइंड को रखो। जैसा मैंने बताया कि जब आप मेथडोलॉजी बनाते हो तो उस वक्त फाइव डब्ल्यूज़ अपने आप से पूछो उस वर्क के बारे में, उनका आंसर निकालने की कोशिश करो, what, when, where, who, how, why, और five M's, man, material, machine, money, market, method, ठीक है। मैन यानी ऑर्गेनाइजेशन चार्ट को देखोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि हर एक वर्क के करस्पॉन्डिंग कोई एक सबॉर्डिनेट है। ग्रुप ए का मतलब ये है कि आपको काम नहीं करना है, आपको जस्ट मॉनिटर करना है, डिस्कशन करना है और दूसरे को वर्क अलॉट करना है। तो मैन जैसे ही होगा तो ऑर्गेनाइजेशन चार्ट में आंसर ढूंढो और वहाँ से बता दो सर इसके लिए मुझे इंडिविजुअल लगेंगे, आप यहाँ से दे दो।
फिर मटेरियल मशीन व्हीकल चाहिए ड्राइवर चाहिए एमटीएस चाहिए ओएस चाहिए, ये बता दो। मटेरियल टेबल प्रिंटर स्कैनर क्या चाहिए? मनी मनी हैंडल करते हैं जनरली जिनके पास कंटिजेंसी होती है स्टोर सेक्शन तो वहाँ से। मार्केट मतलब स्टेक होल्डर आपसे एक्सपेक्टेशन क्या है? और मेथडोलॉजी मेथडोलॉजी मैंने वही है पाँच डब्ल्यूज़ और पाँच एम्स निकाल लो तो वहाँ से ये डेवलप हो जाएगी, ठीक है? अब अब आ जाते हैं एक एक फार्मूले को थोड़ा डिटेल में देखने, ठीक है? तो इसमें आएगा सबसे पहले हमारा फॉर्मूले। तो फॉर्मूले में सबसे पहले S O P for any work given to B B P D E I S I D P. तो सबसे पहले क्या है कि कोई भी काम मिले तो सबसे पहले अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करो कि बॉर्डर पे जाके लड़ना नहीं है दुश्मनों से, ठीक है? ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं और आपके ऊपर मुकदमा हो गया है। नॉर्मल है, ऑफिस का काम है, जैसे आया है हो जाएगा और क्या। आपके ऊपर बॉस है जो आपको गाइड करने के लिए है, नीचे सबॉर्डिनेट हैं जो आपको मदद करने के लिए हैं, मैनुअल्स पड़ी हैं, तो ऐसा नहीं है वो काम हो जाएगा। इंटरनेट है, बहुत वेज हैं। तो सबसे पहले अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करो कि काम हो जाएगा। देन बनाओ Broad Pic जो कि आपकी यहाँ पर मेथोडोलॉजी बनाने में काम आए, काम आएगी। Broad Pic कैसे? वही फाइव डब्ल्यूज़ और फाइव एम्स का आंसर ढूंढो, what when where who how why, man material machine money market method. ये फाइव डब्ल्यूज़ फाइव एम के बाद अगर और जानने की और उस काम को हैंडल करना है तो एक Broad Pic बनाओ डेट का यूज़ करके। That is definition, additional information, type, evolution, background क्या रहा है उस मैटर का, क्या है वो मैटर। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में N P S W, need क्या है उस काम की, प्रॉब्लम क्या है उस काम में, उसके सॉल्यूशन क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है, फ्रेको, facts, role, recent example, quote, इस तरह से, ठीक है। फिर वही five W's five M's, what when where who how why, five M man material machine money market method, I P O, input process output. तो जब आप इन क्वेश्चंस पे थोड़ा थोड़ा टाइम लगाओगे तो एक Broad Pic डेवलप हो जाएगी उस काम को लेके। देन है पी डी, किसी भी काम करने को पहले उसमें प्लान कर लो। अब जब जैसे Broad Pic है डेट, तो इसमें सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बेयर मिनिमम भी अगर करना है तो फाइव डब्ल्यूज़ और फाइव एम्स और I P O देख लो बस, अगर ये सब नहीं भी करना है तो। डेफिनेशन देख लो, फिर ये देख लो, five W's what when where who how why, man material machine money market method, input process और आउटपुट, इतना देखने से भी हो जाएगा, ठीक है। देन अगली चीज़ है डिवाइड द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम को ईजी और इंटरलिंक्ड पार्ट में डिवाइड करो। रीड क्वेश्चन टास्क केयरफुली। फिर ई आई एस, जो ईजी पार्ट है क्वेश्चन का उसके लिए तो तुरंत एस ओ पी बन जाएगी। जो इंटरलिंक्ड पार्ट है क्वेश्चन का, उस ऐसे दो पार्ट उस क्वेश्चन को या उस टास्क को दो पार्ट में तोड़ दो, ईजी हिस्सा और इंटरलिंक्ड हिस्सा। फिर एस ओ पी बना लो ईजी पार्ट की, वो तो तुरंत हो जाएगी। जो इंटरलिंक्ड पार्ट है वो तुरंत नहीं होगा, उसका कुछ हिस्सा अभी हो जाएगा, कुछ हिस्सा बाद में होगा। तो short term goal, mid term goal और लॉन्ग टर्म गोल्स, ठीक है। इसके बाद क्या है I D P, फिर आइडेंटिफाई करो ट्रस्टवर्दी पीपल को और डेलीगेट कर दो, बिकॉज मेरी जॉब काम करना नहीं है, मेरी जॉब है दूसरों को काम देना, ठीक है। तो things that must be done, things that should be done, things that should be delegated to others और एलिमिनेट द रिमेनिंग.
ठीक है? और फिर लास्ट में मैंने रखा है पी कि प्रायोरिटाइज़ करो अगर बहुत ढेर सारे टास्क आपको दिए हैं। बहुत ढेर सारे टास्क दिए हैं तो आप Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday पाँच दिन है आपके पास मॉर्निंग हाफ़ और सेकंड हाफ़ तो अगर आप हर दिन दो दो काम भी लोगे तो पाँच दिन में आपके दस काम हो जाएँगे। तो अगर आपको कोई दस काम भी पैरेलली दे देता है या पाँच काम भी मानो पैरेलली दे देता है, आप फ़र्स्ट हाफ़ अपने लिए रखो, कोई आपको पाँच काम भी पैरेलली दे देता है तो आप कर सकते हो एक एक दिन उसको अलॉट करके। तो ये हो गया ब्रॉड पिक्चर। ब्रॉड पिक्चर के बाद नेक्स्ट है रेफरेंस मटीरियल। तो रेफरेंस मटीरियल में है T P R L E T D B कि वो जो काम है जब उसकी एक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग आपको डेवलप हो गई तो अब रिसोर्सेज पढ़ो। क्या उस मैटर से रिलेटेड ट्रेनिंग पीपीटी में कुछ है? फॉर एग्जांपल वीडिंग आउट का काम मिला तो ट्रेनिंग पीपीटी है कोई वीडिंग आउट के बारे में? नहीं है तो छोड़ दो। वैसे भी हमने ट्रेनिंग पीपीटी के लिस्ट बनाई है एक मनोज से बोल के, वो मेरी हार्ड डिस्क में रखा हुआ है, ठीक है। तो और मैंने ट्रेनिंग से रिलेटेड कई वीडियो यूट्यूब पे भी डाले हुए हैं, तो वहाँ से भी मिल सकता है सॉफ्टवेयर वगैरह की कि आर्क जी आई एस कैसे है, टोटल स्टेशन कैसे काम करता है, लेवलिंग, तो ये यूट्यूब पे भी है। देन क्या है, previous file on this matter, उसको रेफ़र करो कि ये वाला काम जब पिछली बार हुआ था तो इससे रिलेटेड आप फाइल्स ले आइए। तो उसमें क्या है, मैंने लिस्ट ऑफ फाइल्स रखी हुई है survey of India S G O की ओर से जो निकला हुआ है, वो मदद करेगा। उसके अलावा करस्पॉन्डेंस सेक्शन भी एक लिस्ट ऑफ फाइल्स मेंटेन करता है। देन तीसरी चीज़ हो गई रूल बुक। रूल बुक में क्या है, सबसे पहले उससे एसोसिएटेड मैनुअल निकालो। तो वीडिंग आउट है जैसे, तो वीडिंग आउट रिकॉर्ड रिटेंशन इससे रिलेटेड कोई मैनुअल होगा। अगर आप इस्टेब्लिशमेंट का काम कर रहे हो, एस्टेट का काम, इस्टेब्लिशमेंट मैनुअल यूज़ करो, एस्टेट का काम कर रहे हो तो एस्टेट का मैनुअल यूज़ करो। और ये सारी मैनुअल की लिस्ट मैंने ब्लू रजिस्टर का जो स्पाइरल वाला है उसमें बना के रखा है, तो इनको रेफ़र कर सकते हो आप। फिर करस्पॉन्डेंस का काम है तो manual of office procedure accounts है तो मैनुअल ऑफ अकाउंट्स, तो इस तरह से हो जाएगा। देन एल, एल में क्या है, list of relevant files related, मतलब अगर आपको प्रीवियस फाइल कोई डायरेक्टली नहीं मिल रही इस मैटर से रिलेटेड तो आप लिस्ट ऑफ फाइल्स खोल लो कि इनडायरेक्टली कोई फाइल इस मैटर से रिलेटेड है क्या। फिर A T D B, A T D B में फिर अकेडमिक बुक देख लो कि एन आई जी एस टी की, या फिर सर्वेइंग के नोट्स बुक्स, या फिर एन आई जी एस टी में जैसे पॉल वुल्फ थी पी एंड आर एस के लिए। A T D B, T से टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी में G Y W A that is Google, YouTube, Wiki और ए आई टू। गूगल पर सर्च मारो, नहीं तो यूट्यूब पे सर्च मारो। For example administrative A B D B के काम में हार्मोनाइजेशन था, तो उसमें हार्मोनाइजेशन में आर्क जी आई एस का जो भी टूल वो बोलेंगे उसे यूट्यूब से सर्च करके अंडरस्टैंड कर लो, फिर सबॉर्डिनेट से पूछो। विकीपीडिया पे फिर ए आई टूल्स अवेलेबल होते हैं काफ़ी काम करने के लिए, उनकी मदद ले लो। तो इस टाइप से ये हो जाएगा। और लास्ट में बी, ब्रीथ। तो एक तरह से आपने ब्रॉड पिक्चर डेवलप कर ली, फिर B B P D E I S I D P का यूज़ करके, और फिर आपने reference material T P R L A T D B का यूज़ करके कर लिया। अब अगली चीज़ नेक्स्ट पार्ट में।